अब अब आज अब आज मारे कोट का डिसीजन आया है लेकिन डिली पोलिस पे अभी भी ट्रस नहीं है क्योंकि वह कोई कि हम च्छे दिन से बैठे हैं तो फ़ायर करने इतना टाइम लगा तो वह त्रस्ट जो बिल्ड वोड़ दिया है और वो लूज एफायर कर सकते हैं इसका अब अब यहीं करेंगे उसके उपर ही मारा नेक्स दिश रहेगा तेकिन हमारा अभी भी यहीं करेंगा है कि उनको जेल में डाला जाए परदानमंत्री जी से नेक्तिक्ता की अधार परेकल है कि उनको हर एक पद से टाय जाए जो वो सांसद हैं चाहिए वो रैस्लिंग फेड़ेशन को संबाल रहे हैं क्योंकि जब तक वो उस पद पर रहेंगे वो उस पद का गलत यूज करेंगे जाज को परभावित करेंगे और हम निश्पक्स जाज चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट में पूरा विस्वास है देश की अधालत के सामने भी हमारी है पूरे देश पर हमें विस्वास है कि हमारे साथ ने आये होगा जितने भी खिलाडियों ने बारत में दो अलंपी गोल्ड है तो गोल्ड ने आख में टूइट किये हैं कि वो खिलाडियों तरफ समझ आप पर जो पूलीस तक एफ नहीं कर रही थी मैं उनको बताना चाहूंगा कि बिरिजबुसन रैस्लिंग फेडरेशन के एध्धैक से अगर कोई एध्धैक से खिलाडी के साथ ऐसे करता है तो किसके पास जाएंगे स्कायत करने के तो उनको तो तुरुम में टालते ना जाए अभी कि उनको मिल चुके है सुप्रीम कोट से भी कि भाई आप तरज करिए जब ऐसे फेडरेशन के एध्धैक से सोशन करते रहेंगे तो किसके पास कातले के जाएंगे खिलाडी उनसे बढ़ा तो उस हैडरेशन में कोई नहीं तो नगता कि दिल्ली पुलुस को कड़ी कि सब्सक्राइब जो सबी महिला संगठन है जो भी हमारे अपने जो हमारे लिए प्रोटेस्ट हैं उनका बहुत धन्यवाद महिलाओने की रफ्तारी है अपना हाँ पूरे में कश्मीर से कन्या कुमारी तक बहुत महिला संगठों ने हमारा समर्थन किया है सब भी मिलजुल के हमारे साथ आ रहे हैं तो मैं सब का बहुत धन्यवाद कर रहूंगी